दबाए तो वो फिर उसका एक्शन रिवर्स हो जाता है। So for bolding the content you should use the option control plus B. अगर आप चाह रहे कि इस कंटेंट को मैं एक अलग तरीके से बताऊँ, ओके, उसको कुछ एक स्टाइल दूँ, तो आप उसको कंट्रोल प्लस आई करना है, तो ये इटैलिक हो जाता, तो ये थोड़ा स्लैंट फॉर्मेट में हो जाता है आपका टेक्स्ट। अगर फिर इसी कंटेंट को आप वापस करना चाह रहे तो उसे ही हाईलाइट करके कंट्रोल प्लस आई करो तो वो वापस रिवर्स फॉर्म में हो जाता है। स्लैंट जाके वो फिर वर्टिकल फॉर्मेट में हो जाता है। फिर उसको चेंज करना है तो कंट्रोल प्लस आई, वापस करना है तो फिर कंट्रोल प्लस आई। ओके, अगर आप इस पूरे फॉर्मेट को, अगर आप पूरे फॉर्मेट को कैपिटल करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो इसको करना है control plus shift plus A. देखिए कंट्रोल प्लस शिफ्ट, अब आपका मैटर क्या है पूरा यहाँ पर स्मॉल लेटर्स में है। अब आप फिर से पूरा उसको डिलीट करके आप उसको कैपिटल में लिखना आपको फिर टाइम कंज्यूमिंग दिख रहा है। आप समझिए ये पूरा मैटर है, आप इस पूरे मैटर को आप कैप्स लॉक में लिखना चाह रहे हैं या कैपिटल लेटर्स में लिखना चाह रहे हैं, ओके, तो उसका बेहतरीन शॉर्टकट है कंट्रोल शिफ्ट और कैपिटल ए। देखिए जैसा आपके पूरे स्मॉल लेटर्स क्या हो गए, कैपिटल फॉर्मेट में हो गए। अगर आप उसको फिर वापस करना चाह रहे तो फिर आप क्या कर सकते हैं, या तो कंट्रोल जेड से अंडू हो जाता है। अगर समझो कंट्रोल जेड ऑप्शन नहीं है आपके पास, ओके, कंट्रोल जेड ऑप्शन नहीं है, तो फिर आप क्या कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट करके वापस फिर से कंट्रोल शिफ्ट के दबा दे सकते हैं, ओके, तो वो पूरे फिर स्मॉल लेटर्स में हो जाता है। एक और एक ऑप्शन भी है, वो भी देख सकते हैं हम लोग, कंट्रोल शिफ्ट के। देखिए आप, तो कंट्रोल शिफ्ट ए दबाने से पूरे स्मॉल लेटर्स कैपिटल लेटर्स में हो जाएंगे और फिर कंट्रोल शिफ्ट ए दबाने से पूरे कैप्स लेटर्स स्मॉल लेटर्स में हो जाते हैं। ठीक है, ये एक और एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आप फॉन्ट का साइज़ बढ़ाना चाह रहे हैं तो आपको करना है control plus square bracket, right वाला स्क्वायर ब्रैकेट करना है। ओके, तो इससे क्या हो रहा है, आपका फॉन्ट साइज़ बढ़ते जा रहा है। देखिए कंट्रोल प्लस स्क्वायर ब्रैकेट, मैं यहाँ पे बताता हूँ स्क्वायर ब्रैकेट कैसा रहता है, इस फॉर्मेट में रहता है कीबोर्ड पे। तो आपको करना है कंट्रोल प्लस स्क्वायर ब्रैकेट, ये ऑप्शन सेलेक्ट करना रहता आपको। जब आप ये ऑप्शन सेलेक्ट कर लिए तो आपके जितने भी है यहाँ पर फॉन्ट साइज़, ये इंक्रीज़ कर सकते हैं आप इसको। अगर आप इसी फॉन्ट साइज़ को डिक्रीज़ करना चाह रहे, ठीक है, एक एक ऑप्शन से डिक्रीज़ करना चाह रहे, तो आपको करना है कंट्रोल शिफ्ट, यहाँ पर लेफ़्ट साइड का स्क्वायर स्क्वायर ब्रैकेट लिखेंगे अपन, तो आपको सेलेक्ट करना चाहिए कंट्रोल और लेफ़्ट ब्रैकेट। देखिए फॉन्ट साइज़ आपका डिक्रीज़ हो रहा है। इंक्रीज़ करना है तो राइट स्क्वायर ब्रैकेट, डिक्रीज़ करना है तो लेफ़्ट स्क्वायर ब्रैकेट, ठीक है। अब और एक आपको क्या करना है यहाँ पर, अगर आप चाह रहे कि आप कुछ एक लिंक इंसर्ट करें इस इस मैटर के अंदर, तो आपको करना है इसको पहले हाईलाइट कर लेना है। हाईलाइट करके आपको करना है कंट्रोल प्लस के, मैं ऑप्शन यहाँ पे लिख देता हूँ। तो इसको सेलेक्ट करें आप, कंट्रोल के दबाएँ, तो आपको यहाँ पर आता है इंसर्ट हाइपरलिंक। या तो आप किसी डॉक्यूमेंट को यहाँ पर कर सकते हैं, या तो फिर सीधा डायरेक्ट एड्रेस लिख दे सकते हैं आप। ओके, एग्जिस्टिंग फाइल या वेब पेज। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ W W W dot Google dot com. Okay, तो जब भी मैं इलेक्ट्रॉनिक के ऊपर जाऊँगा तो वहाँ पर आपको ऑप्शन बताता W W W dot Google dot com. Fine, तो ये ऑप्शन से आप क्या कर सकते हैं, हाइपरलिंक इंसर्ट कर सकते हैं इसके अंदर। अब आएंगे टेक्स्ट अलाइनमेंट के लिए। अब समझो ये आपका पूरा टेक्स्ट है, तो यहाँ पर अब हम देखेंगे टेक्स्ट अलाइनमेंट के लिए, ठीक है। अब समझो ये आपका मैटर है और इसको आप क्या करना चाह रहे हैं, सेंटर में ला रहे। तो इसको क्या करना है, आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट कर लिए बाद आपका ऑप्शन हो जाता है कंट्रोल ई। जब आप कंट्रोल ई करेंगे तो आपका जो टेक्स्ट है वो सेंटर में चलेगा। क्या लिखेंगे आप, कंट्रोल प्लस ई। जब आप ये ऑप्शन दबाएंगे तो आपका टेक्स्ट जो है सेंटर में चले आता।
उसको अगर आप वापस लाना चाह रहे सेंटर से फिर वापस, तो कंट्रोल ई दबाइए, वो लेफ़्ट साइड पे आ जाएगा। और एल्स आप उसको ऐसा कर सकते हैं, कंट्रोल एल दबा, जब आप कंट्रोल एल करेंगे तो अभी आपका टेक्स्ट डायरेक्टली सेंटर की तरफ चले आएगा। Control E for central, control left for extreme left. नहीं, अगर आप चाह रहे कि इसको राइट में शिफ्ट करना है तो यहाँ से कंट्रोल आर दबाइए। जब आप कंट्रोल आर दबाएंगे तो आपका जो टेक्स्ट है वो राइट साइड की तरफ, control plus R it will go to right side, control plus C it will go to centre, control plus L it will go to the left side. अब नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है जस्टिफाइड। अब कंट्रोल प्लस जे वो जस्टिफाई हो जाता है उसके लिए। अगर आप इसे बुलेट पॉइंट में करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो कंट्रोल शिफ्ट एल, जब आप भी कंट्रोल शिफ्ट एल करेंगे तो ये एक बुलेट पॉइंट में फॉर्म हो जाएगा। फिर से देखेंगे, अगर आप इस कंटेंट को कंट्रोल बुलेट पॉइंट में शिफ्ट करना चाह रहे तो तब आपका ऑप्शन हो जाता है कंट्रोल शिफ्ट एल, जिसके वजह से ये बुलेट पॉइंट वापस निकालना है तो कंट्रोल शिफ्ट एल दबाइए, अगर नहीं हो रहा तो कंट्रोल जेड दबाइए, वापस वो फॉर्म में हो जाता है। अब थोड़े एडिटिंग शॉर्टकट्स देखेंगे यहाँ पर। अब समझिए आपको पूरा कंटेंट सेलेक्ट करना है, ठीक है, पूरा कंटेंट सेलेक्ट करना है तो आपको दबाना होगा कंट्रोल ए। कंट्रोल ए से क्या होता है, आपका पूरा कंटेंट सेलेक्ट, जितना भी कंटेंट है इस फाइल में पूरा कंटेंट सेलेक्ट हो जाएगा। आपको अगर आपको टोटल वर्ड्स देखना है तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लेफ्ट साइड कॉर्नर में कि 96 ऑफ 96 वर्ड्स पूरे सेलेक्ट हो गए हैं, ओके। या फिर आप इसमें से कुछ ही वर्ड सेलेक्ट कर रहे हैं तो देखिए 3 आउट ऑफ 96 वर्ड्स सेलेक्ट हुआ है यहाँ पर। अगर आप किसी कंटेंट को कट करना चाह रहे हैं तो वो आपका कंटेंट हो जाएगा कंट्रोल प्लस एक्स। जब आप कंट्रोल प्लस एक्स करेंगे वो यहाँ से कंटेंट कट हो जाएगा, ओके, डिलीट नहीं कट हो जाएगा, मतलब ये टेम्परेरी स्टोर होके। तो अगर आप इसको सिर्फ फिर से वापस कहीं जाकर इसको पेस्ट करना चाह रहे तो कंट्रोल we दबाना होगा आपको, ओके। अगर आप फिर कंट्रोल we दबाएंगे तो वो कंटेंट पेस्ट हो जाएगा। अगर आप सेम कंटेंट को कॉपी करके, तो पेस्टिंग के लिए क्या है, कंट्रोल we है, फाइन। अगर आप कंटेंट को कॉपी करके कहीं और लेके जाना चाह रहे हैं तो वो हो जाएगा कंट्रोल सी।
तो इस कंटेंट को रहते हुए आप कंट्रोल सी दबा के एंटर दबा के आप फिर कंट्रोल we करिए पेस्ट के लिए, तो सेम कंटेंट कॉपी होके आप उसको पेस्ट कर सकते हैं। अगर किसी एक्शन को आप उसको फिर से वापस करना चाह रहे, एक स्टेप पीछे जाना चाह रहे, तो आप कंट्रोल जेड दबाइए तो आपका एक्शन रिवर्स हो जाएगा। क्या करिए, कंट्रोल जेड दबाइए तो आपका एक्शन क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। उसको बोलते हैं अंडू। नहीं अंडू करे बाद फिर से उसको नहीं वापस फाइनल एक्शन पे लाना है तो कंट्रोल are दबाइए, नहीं कंट्रोल वाई दबाइए, आपका एक्शन हो जाएगा रीडू। तो रीडू ऑप्शन के लिए है कंट्रोल वाई। अब आप किसी कंटेंट को इसके अंदर ढूंढना चाह रहे, ठीक है, तो कंटेंट को ढूंढना चाह रहे तो तब आपका शॉर्टकट हो जाएगा कंट्रोल एफ। तो आप कंट्रोल एफ करिए तो आपको यहाँ लेफ्ट साइड पे एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप डॉक्यूमेंट में कुछ भी सर्च कर सकते हैं, जैसा मैंने कहा डेमो, वो सर्च करके बता दिया, या तो फिर आप करिए लोरियम। आपके डॉक्यूमेंट में जितने भी <clears throat> कंटेंट्स हैं वो सब यहाँ पर आ जाएंगे। फाइन। अब देखेंगे हम लोग यहाँ पर एक नेक्स्ट ऑप्शन। अगर आप अपना लास्ट एक्शन रिपीट करना चाह रहे हैं इसमें, ठीक है, तो वो हो जाएगा कंट्रोल एफ फोर। इससे आप क्या कर सकते हैं, फाइल को सेव भी कर सकते हैं आप। अगर आप चाह रहे कि डेट इंसर्ट करना है यहाँ पर, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा shift plus alt plus D. चलो अभी ऑप्शन देखेंगे हम लोग। मैं यहाँ पर डेट इंसर्ट करना चाह रहा हूँ, तो shift plus alt plus D. देखेंगे आप राइट साइड पे यहाँ पर डेट इंसर्ट हो गया है। आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं कि आज क्या डेट है, कौन सा महीना है वगैरह। आप सीधा उसको न्यूमेरिकल्स में आके कर सकते हैं। और इसका ऑप्शन है शिफ्ट आल्ट डी। देखिए राइट साइड पे सेम ये कंटेंट को अगर आप लेफ़्ट साइड पे लाना चाह रहे हैं तो इसको सेलेक्ट करके आप कंट्रोल एल कर दीजिए तो लेफ़्ट साइड पे आ जाएगा। सेंटर में लाना है तो क्या है ऑप्शन इसका, जब आप इसको सेंटर में लाना चाह रहे तो कंट्रोल ई है, फिर वापस राइट पे लाना चाह रहे तो कंट्रोल are है। ओके, अगर आप क्या चाह रहे हैं, अब यहाँ पर साथ ही साथ टाइम भी इंसर्ट करना चाह रहे तो आपका ऑप्शन हो जाएगा शिफ्ट आल्ट टी।
शिफ्ट ऑल्ट टी, देखिए ये टाइम है यहाँ पर बारह बज के दो मिनट दोपहर के। तो इस तरीके से आप टाइम भी कर सकते हैं इंसर्ट। अब देखेंगे नेक्स्ट ऑप्शन। अब यहाँ पे आप क्या करना चाह रहे हैं, एक कर्सर को मूव करना चाह रहे हैं लेकिन पूरे एक WORD के साथ। कर्सर को आप मूव करना चाह रहे हैं कंप्लीट एक WORD के साथ, तो आपका हो जाएगा कंट्रोल प्लस एरो। जब आप कंट्रोल प्लस एरो करेंगे तो पूरा एक WORD के साथ मूव हो जाएगा। देखिए फिर से आप उसको कंट्रोल प्लस, मैं लेफ़्ट साइड का एरो दबा रहा हूँ तो वो लेफ़्ट साइड की तरफ पूरा एक WORD मूव हो रहा है। अगर वही चीज़ कंट्रोल प्लस एरो मेरे को अगर राइट साइड मूव करना है तो राइट साइड का एरो दबा, एरो प्रेस करना है, कंट्रोल दबा के, तो complete one one word shift हो जाएगा। नेक्स्ट चीज़ है कंट्रोल बैक स्पेस। अब ये देखेंगे कि ये ऑप्शन क्या करता है। कंट्रोल प्लस अगर आप बैक स्पेस दबाएंगे तो वो पूरा WORD चले जाएगा। देखिए कंट्रोल प्लस बैक स्पेस, वरना आपको क्या रहेगा, एक एक WORD ऐसा डिलीट करते रहना पड़ेगा। अगर आप कंट्रोल प्लस बैक स्पेस दबा देंगे तो तकरीबन वो पूरा WORD है वो डिलीट हो जाएगा। नहीं, अगर ये तो हुआ लेफ़्ट साइड की बात, लेकिन अगर आप चाह रहे right side, okay, right side का पूरा एक WORD डिलीट होना है तो कंट्रोल प्लस डिलीट दबाना है आपको, तो कर्सर के राइट साइड जो भी WORD रहेगा कंप्लीट एक WORD डिलीट हो जाएगा। ओके, तो चलिए आपको मैं सबसे एक और एक इम्पॉर्टेंट ऑप्शन बताऊंगा यहाँ पर। ओके, अगर आप चाह रहे कि रुपी का सिंबल आपको टाइप करना है, ओके, लेकिन आपके कीबोर्ड पे अगर नहीं भी दिखा, ठीक है, तो आप उसको ऐसा कर सकते हैं, control plus alt plus four. Okay, ये कौन सा फोर है, ये जो आपके कीपैड पे ऊपर में है वो वाला फोर। ओके, वो नहीं कि जो राइट साइड पे नम लॉक के पास है, ये जो आपका जहाँ पर डॉलर का सिंबल रहेगा ना वहाँ पर का फोर आपको प्रेस करना है। तो देखिए ये प्रेस करके आप क्या हो जाएगा, control plus alt plus four, आपको रुपी का सिंबल आ जाएगा यहाँ पर। ओके, ठीक है, तो ये सारे कीज़ है, शॉर्टकट कीज़ है। ओके, आप इस वीडियो को फिर से देखिए तो आपको फिर से अच्छे से समझ में आएगा। ओके, अगर आपको कुछ बोलना है तो आप कमेंट्स में बोल सकते हैं। अगर आपको कुछ भी इसमें से सीखने को मिला तो आप प्लीज़ लाइक करिए वीडियो को, शेयर करिए, और ऐसे अगर आपको और ट्रिक्स के बारे में मालूम करना है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन भी यहाँ से दबाइए।
अब हम देखेंगे EXCEL के शॉर्टकट्स। ओके, EXCEL के शॉर्टकट्स में पहला शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस ओ। जब आप कंट्रोल प्लस ओ करेंगे आप इससे क्या देख सकते हैं कि आप नया डॉक्यूमेंट कौन सा खोलना है ये आप चेक कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस ओ दबाइए, जब भी आप कंट्रोल प्लस ओ करेंगे आपको ऑप्शन आएगा, WINDOWS ऑप्शन आएगा कि आप कौन सा डॉक्यूमेंट ओपन करना चाह रहे हैं। देखिए, लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि अगर आप इसमें कुछ लिख रहे हैं, जब आप कंट्रोल प्लस ओ करेंगे तब ऑप्शन काम नहीं करेगा। उसके लिए आपको क्या करना है, दूसरे सेल पे क्लिक करके कंट्रोल प्लस ओ दबाना है। लेकिन जब आप एडिटिंग करना स्टार्ट कर देंगे तो ये ऑप्शन काम नहीं करता। यह है पहला ऑप्शन कोई डॉक्यूमेंट खोलने के लिए। अगर आप एक कम्प्लीटली नया डॉक्यूमेंट करना चाह रहे, नया कम्प्लीटली ब्लैंक डॉक्यूमेंट ओपन करना चाह रहे, तो आपका ऑप्शन रहेगा वो कंट्रोल प्लस एन, तो एक नया डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। तो क्या है वो ऑप्शन, कंट्रोल प्लस एन, जिसके वजह से आप एक नया ब्लैंक डॉक्यूमेंट खोल सकते हैं। अगर आप प्रिंट डायलॉग बॉक्स ओपन करना है आपको तो तब आपका ऑप्शन हो जाएगा कंट्रोल प्लस पी। तो सेम जैसा WORD में है उसी तरीके से यहाँ पर भी प्रिंट डायलॉग ऑप्शन ओपन हो जाएगा कंट्रोल प्लस पी से। नेक्स्ट ऑप्शन देखेंगे, अगर आप इस वर्कबुक को सेव करना चाह रहे हैं तो वो हो जाएगा कंट्रोल प्लस एस। तो क्या है वो आप, आपका ऑप्शन कंट्रोल प्लस एस, जिसके वजह से आप इस डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हैं, न्यू डॉक्यूमेंट को। फाइन। अगर आप इस डॉक्यूमेंट को बंद करना चाह रहे हैं तो वो हो जाएगा कंट्रोल डब्ल्यू। अगर आपका डॉक्यूमेंट ऑलरेडी सेव्ड है तो ये डायलॉग ऑप्शन नहीं आएगा, लेकिन अगर सेव नहीं है तो डायरेक्टली क्लोज हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है कंट्रोल प्लस एफ टू। अगर आप कंट्रोल प्लस एफ टू दबाएंगे तो उसमें भी आपको प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा कि प्रिंट प्रीव्यू कैसा दिखता है। आप राइट साइड पे देख रहे हैं यहाँ पर ऑप्शन है और एक एफ नाइन।
अगर आप F9 दबाएंगे जब आप कंट्रोल प्लस F2 और F9 के साथ करेंगे आपको बताएंगे कि कितने वर्कबुक्स ओपन है। अगर आप शिफ्ट प्लस F9 दबाएंगे तो आपको दूसरे ऑप्शन भी बताता है कि यहाँ पर कितने एक्टिव वर्कशीट्स है। कंट्रोल प्लस F10 जिससे क्या हो जाएगा, आपका विंडो शॉर्ट हो जाएगा, फिर मैक्सिमाइज हो जाएगा, विंडो का जो साइज़ है कम हो जाएगा, फिर उसी को दबाने से वो मैक्सिमाइज भी हो जाएगा। तो वह है आपका option control plus F ten. जब भी कंट्रोल प्लस एफ टेन दबाएंगे आपको मैक्सिमस मिनिमस हो जाएगा आपका विंडो। अगर आपको नया वर्कशीट इंट्रोड्यूस करना है, ओके, तो वो ऑप्शन हो जाएगा आपका shift plus F eleven. Okay, तो देखिए नया वर्कशीट ऐड हो गया। अब हम पहले वर्कशीट वन में थे, जैसा ही मैं कंट्रोल शिफ्ट कंट्रोल शिफ्ट और एफ इलेवन दबाऊंगा नई वर्कशीट ओपन हो जाएंगी। ठीक है, अब देखेंगे नई चीज़ एफ ट्वेल्व। एफ ट्वेल्व में क्या है, अगर आप इस वर्कशीट को सेव एज करना चाह रहे, ओके, सिर्फ एफ ट्वेल्व दबाने से क्या हो जाएगा, यहाँ पर सिर्फ एफ ट्वेल्व दबाने से सेव एज का डायलॉग खुल जाएगा, डायलॉग बॉक्स, जिसमें आप सेव कर सकते हैं। अब आएंगे फॉर्मेटिंग के side, control plus shift plus एक सिंबल रहेगा जो वन से पहले देखेंगे आप, उस सिंबल आएगा ऐसा इन्फिनिटी के जैसा सिंबल आएगा उसको, अगर आप वो दबाएंगे, देखिए कंट्रोल शिफ्ट, तो एक जनरल फॉर्मेट सेटअप हो जाएगा सबके लिए। हाँ, अगर यहाँ पे अब मैं नंबर लिख लिया एक थाउजेंड बोलकर, अब इस थाउजेंड को मैं करेंसी फॉर्मेट में लाना चाह रहा हूँ, तो क्या हो जाएगा मेरा ऑप्शन, कंट्रोल शिफ्ट और एफ फोर दबाना पड़ेगा मेरे को उस करेंसी पे आके, कंट्रोल शिफ्ट और फोर ऑप्शन। तो देखिए आप करेंसी फॉर्मेट में खुद ब खुद हो गया हो रुपी के। ओके, तो ये बहुत अच्छा ट्रिक है जो आप करेंसी को न्यूमेरिकल्स में लिख के करेंसी फॉर्मेट में इजीली चेंज कर सकते हैं। इसमें डेसिमल भी आएगा आपको अगर कुछ चेंजेस रहे तो, डेसिमल के बाद भी नंबर्स रहे तो। अगर यहाँ पे आपको डेट फॉर्मेट सेट करना है, अगर मैं नंबर लिख लिया यहाँ पर, तो डेट फॉर्मेट के लिए क्या रहेगा, सेम कंट्रोल शिफ्ट रहेगा, लेकिन आखिरी में हैश सिंबल रहेगा। देखेंगे यहाँ पर, इसको डिलीट करेंगे और अपन लिखेंगे zero one zero one two thousand twenty three. अब मैं यहाँ पर फ़िलहाल ये अभी करेंसी फॉर्मेट में ही है, इसको करेंसी फॉर्मेट से हटा देंगे। Zero one zero one two thousand twenty three, ठीक है। अब इसको डेट फॉर्मेट में करना है, देख लीजिए। तो इस तरीके से डेट फॉर्मेट में आप इसको कर सकते हैं। Two thousand twenty three month आप लिख लिए ज़ीरो वन और डेट को भी आप चेंज कर लीजिए ज़ीरो वन, ठीक है, zero one Jan two thousand twenty three, okay. तो ये है डेट फॉर्मेट के लिए ऑप्शन। अब एक नई चीज़ देखेंगे और एक टाइम फॉर्मेट लाना है आपको, तो ये आपका हो जाएगा एट सिंबल, ठीक है। इसे डिलीट कर देंगे, कंट्रोल शिफ्ट एट, ठीक है, पहले लिख लेंगे अपन फिफ्टीन ट्वेंटी थ्री और यहाँ पे आप देखिए टाइम फॉर्मेट में आ गया। एडिट करिए, एडिट करके आप इसमें डेट भी लिख ले सकते हैं। डेट लिखिए ज़ीरो वन ज़ीरो वन 2023 और इसको टाइम भी सेट करना है तो आप zero one twenty four hours में आप उसको बता दे सकते हैं, ये फॉर्मेट है इसका। ठीक है तो कंट्रोल शिफ्ट ए दबाने से क्या हो जाएगा, आपको डेट भी आएगा और साथ ही साथ टाइम भी आएगा आपको। अब एक और एक ऑप्शन देखेंगे हम लोग, कंट्रोल प्लस वन। ओके तो कंट्रोल प्लस वन करेंगे, आपको फॉर्मेट सेल आ जाएगा यहाँ पर। अगर आपको जिस तरीके से उस सेल को फॉर्मेट करना है वो सब है यहाँ पर। जनरल है, नंबर है, करेंसी है, अकाउंटिंग है, डेट है, फ्रैक्शन है, परसेंटेज है, टाइम है, साइंटिफिक है, टेक्स्ट फॉर्मेट में है, स्पेशल कैरेक्टर्स में, कस्टम्स में। तो आप जैसा चाहे कर सकते हैं। इसका शॉर्टकट की है कंट्रोल और वन। ये जब आप ये दोनों एक साथ दबाएंगे, कंट्रोल दबा के वन दबाएंगे तो ये ऑप्शंस आ जाएंगे आपको। कंट्रोल भी करने से वो वापस नॉर्मल हो जाता है। अब आप चाह रहे हैं कि इसका फॉन्ट साइज़ चेंज होना है तो आपको दबाना है आल्ट प्लस एच। ये आल्ट प्लस एच दबाने से क्या है, आपको जितने भी होम पे शॉर्टकट्स है वो बता देता है। इसके बाद दबाना है आपको एफ, ठीक है, फिर दबाना है एस। ठीक है, इससे क्या है आपका फॉन्ट साइज़ चेंज होता है। स्लाइड को अगर जूम इन जूम आउट करना है आपको तो आल्ट प्लस डब्ल्यू दबाना है आपको। आल्ट प्लस डब्ल्यू दबाना है, फिर उसके बाद क्यू दबाना है, तो आपको ये डायलॉग बॉक्स आएगा यहाँ पर। यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं किस तरीके का जूम होना है आपको। फिट बोले तो एग्जैक्ट जो फिट साइज़ हो जाता है। दूसरा है 400%। देखिए अब मैं फ़िलहाल 50% करके सेलेक्ट करूँगा, ये साइज़ हो गया। नहीं आपको चेंज करना है तो आल्ट प्लस डब्ल्यू फिर क्यू, 66% करना है तो ये सेलेक्ट करिए, ये साइज़ हो जाता है। नहीं आपको फिर चेंज करना है तो आल्ट प्लस डब्ल्यू फिर क्यू दबाना है आपको, फिर आपको जूम का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। 200% इतना बड़ा है। फिर आल्ट प्लस डब्ल्यू क्यू। नहीं आप चाह रहे कि फिट होना है, मतलब ये हर मॉनिटर का साइज़ अलग हो जाता है, उस हिसाब से ये फिट कर देता है ये साइज़। देखे ना, तो आल्ट प्लस डब्ल्यू दबाए बाद फिर आपको क्यू दबाना है तो आपको डायलॉग बॉक्स आ जाएगा।
अब यहाँ पे कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है, अगर आप इसको कट करना चाह रहे, ठीक है, कट करके कहीं और सेव करना चाह रहे हैं, आपको यहाँ से भी निकालना है लेकिन कहीं और रखना है, तो आपको दबाना रहता कंट्रोल एक्स, तो वो कट हो जाता। और आप कहीं और पेस्ट करना चाह रहे तो वहाँ जाके आप उसको कंट्रोल we कर देना है, वो पेस्ट हो जाता है। यहाँ से निकाल कर कहीं और पेस्ट करना है तो कंट्रोल एक्स फॉर कटिंग और कंट्रोल we for paste, ठीक है। नहीं, अब बस अब आप कॉपी करना चाह रहे हैं, अब कॉपी करके क्या करना चाह रहे हैं, कहीं और पेस्ट करना चाह रहे हैं, यहाँ भी रखना है कहीं और, और भी रखना है, तो आप कंट्रोल सी करिए, जहाँ पे आपको पेस्ट करना है वहाँ पर जाकर कंट्रोल we दबाइए, वो पेस्ट हो जाता है। यहाँ पर भी रहता है और वहाँ पर भी रहता है, ठीक है। ये है फॉर्मेटिंग के लिए। अगर आपसे कुछ गलती हो गई, ठीक है, गलती से कुछ डिलीट हो गया, ठीक है, और आपको क्या करना क्या करना चाह रहे हैं, उसको वापस रिवर्स करना चाह रहे हैं, अंडू करना चाह रहे हैं स्टेप के लिए, तो उसके लिए है शॉर्टकट की कंट्रोल जेड। कंट्रोल जेड दबाने से वो एक्शन रिवर्स हो जाता है, जो भी लास्ट एक्शन है उससे रिवर्स हो जाता है, ठीक है। अब आप प्रेजेंटेशन जो है पावर पॉइंट का, इसको सेव करना चाह रहे तो इसके लिए शॉर्टकट की है कंट्रोल एस। कंट्रोल एस दबाते ही यहाँ पे आपको डायलॉग बॉक्स आ जाएगा कि इससे आप कैसा सेव करना चाह रहे। ये क्या है, पहला डॉक्यूमेंट है जो आपने ब्लैंक डॉक्यूमेंट ओपन किया और आप इसे सेव नहीं करें अब तक, तो कंट्रोल एस दबाने से आपको ये डायलॉग बॉक्स आएगा, यहाँ से आप उसको नया नाम देकर सेव कर सकते हैं। लेकिन अगर ये ऑलरेडी एक नाम से सेव होके और आप कुछ भी चेंजेस लेके आए, ठीक है, आप फिर उसको सेव करना चाह रहे तो सिर्फ कंट्रोल एस दबाइए, वो ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है। फिर आपको ये नाम का डायलॉग बॉक्स नहीं आएगा, ठीक है, सेम एग्जिस्टिंग नाम के साथ वो सेव हो जाता है। और अब आप यहाँ पर एक पिक्चर इंसर्ट करना चाह रहे हैं तो उसके लिए है शॉर्टकट आल्ट एन और पी, ठीक है, आल्ट वन पी दबाए तो फिर यहाँ पर आप देख रहे हैं एक ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर, ठीक है, फिर से दबाता हूँ alt alt N P, P दबाए बाद यहाँ पर पिक्चर का हाईलाइट हुआ है, पी वन दबाए तो आपको इस कई सारे ऑप्शंस आते हैं यहाँ पर, तो आप उसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं दिस डिवाइस बोलकर, या फिर स्टॉक इमेज या ऑनलाइन इमेज। ऑनलाइन इमेजेस में जा सकते हैं तो आपको एक नया विंडो ओपन होके बताता है, ठीक है। तो पिक्चर्स के लिए है आल्ट प्लस एन, plus P, ये कमांड दबाने से आपको पिक्चर्स का डायलॉग बॉक्स खुल जाता है। ये शॉर्टकट की है फॉर पिक्चर्स के लिए। अब हम देखेंगे नेक्स्ट चीज़, अगर आप चाह रहे कि शेप इंसर्ट करना चाह रहे हैं आप, ठीक है, तो शेप इंसर्ट करने के लिए आपको दबाना रहेगा ऑप्शन आल्ट प्लस एच, उसके बाद एस, फिर एच। देखेंगे आल्ट प्लस एच, फिर एस, शेप्स के लिए आ गया, फिर एच। तो यहाँ काफ़ी सारे डायलॉग ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे, ठीक है, जिससे आप कोसा भी इंसर्ट करेंगे। फिर से देखेंगे option alt plus H, S, फिर एच। अब मैं यहाँ पर सर्कल इंसर्ट करूँगा। ठीक है, ये सर्कल जो है शेप मैं इंसर्ट कर दिया। समझ में आ गया ना? तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, शेप्स को इंसर्ट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे शॉर्टकट ऑप्शन फॉर किसके लिए, थीम के लिए। तो यह है आल्ट प्लस जी, फिर उसके बाद दबाना है आपको एच। सेलेक्ट करेंगे आल्ट जी प्लस एच, आपको थीम्स आ जाएंगे। तो ये थीम मैं सेलेक्ट कर लिया यहाँ पर, ठीक है। तो क्या है इसका शॉर्टकट की, alt plus G plus H, okay. अब आपका नेक्स्ट है शॉर्टकट की आल्ट प्लस एच फिर एल, ठीक है। तो आल्ट प्लस एच दबाइए, फिर दबाइए एल। आपको आएगा यहाँ पर ऑप्शंस कि जो स्लाइड का लेआउट है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अब मैं चाह रहा हूँ कि नेक्स्ट स्लाइड जो लेआउट है ब्लैंक रहना है, नहीं तो फिर टू कंटेंट्स का रहना है। तो आप सेलेक्ट करिए तो वो स्लाइड का लेआउट उस फॉर्मेट में हो जाता है। इसको फिर से रन करके देखेंगे यहाँ पर आल्ट प्लस एच, फिर दबाइए एल। अब यहाँ पर दूसरा ऑप्शन देखेंगे हम लोग, ठीक है। अब समझो यहाँ पर एक और एक स्लाइड है, तो ये स्लाइड से आपको दूसरे स्लाइड पे जाना है, तो आपको बस सिर्फ डाउन एरो दबाना है कीबोर्ड पे, और अगर जब अप एरो दबाएंगे आप पहले वाले स्लाइड पे चले जाएंगे, ठीक है। तो डाउन एरो से नीचे वाले स्लाइड, अप एरो से ऊपर वाले स्लाइड की तरफ चले जाएंगे आप।
अगर होम टैब पे जाना है आपको, होम टैब जो यहाँ ऊपर है, ठीक है, तो उसके लिए आपको दबाना पड़ेगा कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस एच। जब आप कंट्रोल प्लस एच करेंगे तो वो होम टैब के पास चले आएगा। आल्ट प्लस एच, जब भी आप आल्ट प्लस एच दबाएंगे तो आप होम टैब की तरफ चले जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे ये काफ़ी सारे शॉर्टकट्स है। अगर मैं वी दबाया तो पेस्ट हो जाएगा, अगर मैं वन दबाया तो बोल्ड हो जाएगा, ठीक है। तो उसमें देखिए ना, एल दबाया समझो तो लेआउट, एल दबाते लेआउट ऑप्शन ओपन हो जाएगा। कैंसिल करूँगा मैं, क्यू दबाऊँगा, क्यू दबाते दूसरे ऑप्शंस आ जाएंगे। और अगर जी दबाया तो क्या होगा, यहाँ पर स्लाइड्स अरेंज होंगे आपके। यहाँ पे अगर डी वन दबाया मैं तो डिक्टेशन होगा। डिज़ाइन सेलेक्ट करना है तो डी टू दबाना होगा, ठीक है। अगर ऑप्शन अंडू करना है तो ए जेड ए जेड है, ए क्यू क्या है, रिपीट के लिए है, ठीक है। अगर न्यू स्लाइड दबाना है आपको तो सिर्फ आई दबाना है, तो आपको न्यू स्लाइड का ऑप्शन आ जाएगा कि आपको नया स्लाइड कैसा रहना है। अगर आप यहाँ पे आल्ट एन दबाएंगे तो आपको इंसर्ट टैब में तरफ चले आ सकते हैं आप, आल्ट प्लस एन, ठीक है। जब आप आल्ट प्लस एल दबाएंगे तो इंसर्ट टैब ओपन हो जाएगा आपका। यहाँ पर आपको पूरे शॉर्टकट कीज़ बता देंगे। अगर एच दबाए तो head and footer option open हो जाएगा। ऐसे काफ़ी सारे हैं। आप जूम करना है तो वाई दबाइए, ठीक है। WORD आर्ट ओपन करना है तो डब्ल्यू दबाइए। स्क्रीनशॉट के लिए एस सी है, ओके। अगर आप एक नया स्लाइड शो ओपन करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए हो जाता है आल्ट प्लस एस, फिर उसके बाजू बी। तो आल्ट प्लस एस दबाना है, फिर बी दबाना है आपको, प्लस एस, अब दबाएंगे आप बी, तो आपका स्लाइड शो ओपन हो जाता है। अगर आपको स्लाइड शो एंड करना है तो एस्केप दबाना पड़ेगा आपको, ठीक है। अगर आपको पावर पॉइंट इस क्लोज करना है तो उसके लिए ऑप्शन है आल्ट प्लस एफ, फिर उसके बाद एक्स। जब आप आल्ट प्लस एक्स दबाएंगे, आल्ट प्लस एफ दबाएंगे तो आपको एक ऑप्शन आ जाएगा बंद करने के।
अगर आप अब फाइल पेज ओपन करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए हो जाएगा alt plus F. Alt plus F दबाए तो आपको ये नया तरीका आ जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर आप ओपन कर सकते हैं कि कौन से फाइल्स आपको ओपन करना है। अगर मैं एस्केप दबाया तो वापस कैंसिल हो जाता है। ये एक ऑप्शन है। दूसरा है, अगर आप होम टैब खोलना है तो वो तो आल्ट प्लस एन है, इंसर्ट भी देख लिया आप। अगर आपको डिज़ाइनर टैब खोलना है, ठीक है, तो आल्ट प्लस जी है, तो आल्ट प्लस जी दबाइए आप, आपको डिज़ाइन वाला टैब खुल जाएगा ऊपर, जहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एच दबाने से ये थीम्स खुलते हैं, वी दबाने से वेरिएंट्स खुलते हैं, स्लाइड साइज़ दबाने के लिए एस दबाना है, फॉर्मेट बैकग्राउंड के लिए एफ दबाना है। अगर आप ट्रांजिशन टैब ओपन करना चाह रहे हैं तो वो है आल्ट प्लस टी। जब आप आल्ट प्लस टी दबाएंगे तो ट्रांजिशन टैब ओपन हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पे आप सारे काफ़ी सारे ट्रांजिशंस हैं जो आप देख सकते हैं। हाँ, अगर आप एनिमेशन टैब ओपन करना चाह रहे हैं तो उसके लिए हो जाता है आल्ट प्लस ए, तो आपका एनिमेशन टैब ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं शॉर्टकट कीज़ एनिमेशन के लिए। स्लाइड शो के लिए तो आपको मालूम ही है आल्ट प्लस एस दबाना है तो स्लाइड शो वाला टैब ओपन हो जाता है। स्लाइड शो के लिए ऑप्शन है आपका alt plus S. Slide show के लिए है आल्ट प्लस एस, ठीक है। अगर रिव्यू टैब ओपन करना है तो आपको दबाना चाहिए आल्ट प्लस आर. अगर आप रिव्यू टैब खोलना चाह रहे हैं उसके लिए आल्ट प्लस आर है। अगर आप व्यू टैब खोलना चाह रहे हैं उसके लिए आल्ट प्लस डब्ल्यू है। आल्ट प्लस डब्ल्यू करने से क्या होता है, आपको व्यू टैब ओपन हो जाता है यहाँ पर। अब आप देखेंगे यहाँ पर दूसरे फॉर्मेटिंग के select one character to the right. अगर आप यहाँ पे कुछ लिखें हैं यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा ठीक है, अगर यहाँ पर अगर मैं कुछ सेलेक्ट करना चाह रहा हूँ one character to the right, अब यहाँ से मैं राइट सेलेक्ट करना चाह रहा हूँ तो उसके लिए होगा शिफ्ट प्लस राइट एरो, तो एक कैरेक्टर सेलेक्ट हो जाता। शिफ्ट प्लस राइट एरो दबाने से एक एक कैरेक्टर सेलेक्ट होते जाएँगे। ठीक है, नहीं अगर लेफ़्ट सेलेक्ट करना चाह रहा हूँ मैं तो शिफ्ट प्लस लेफ़्ट एरो, तो एक एक कैरेक्टर सेलेक्ट होते रहेंगे। शिफ्ट नहीं आप चाह रहे कि मैं पूरा WORD सेलेक्ट करूँ तो उसके लिए हो जाता है कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो, तो पूरा एक WORD सेलेक्ट होता है। अगर मैं चाह रहा हूँ कि पूरा एक WORD सेलेक्ट होना तो उसके लिए है कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो। नहीं अगर मैं चाह रहा हूँ कि पूरा एक WORD लेफ़्ट के साइड सेलेक्ट होना है तो पहले आप कंट्रोल दबाना पड़ेगा, कंट्रोल शिफ्ट फिर लेफ़्ट एरो। अगर आप कंट्रोल नहीं जैसा शिफ्ट दबा देंगे पहले फिर कंट्रोल दबा देंगे तो आपका ऑप्शन सेलेक्ट सेलेक्ट होता फिर, तो आपको दबाना है कंट्रोल शिफ्ट लेफ़्ट एरो। ठीक है, अगर आप पूरी एक लाइन सेलेक्ट करना चाह रहे हैं यहाँ पर तो आपको दबाना चाहिए शिफ्ट और अप एरो, तो पूरा एग्जैक्टली उसके ऊपर तक सेलेक्ट होता है। देखिए ऐसा सेलेक्ट होते हुए जाता है उसके ऊपर। नहीं आप चाह रहे कि नीचे सेलेक्ट कर लेते जाऊँ मैं इसके नीचे, तो शिफ्ट प्लस डाउन एरो, तो ऐसा सेलेक्ट होते हुए जाता है। और जो भी आप सेलेक्ट करें फिर उसको कैंसिल करना चाह रहे तो एस्केप दबा दीजिए, वो कैंसिल हो जाएगा।
अगर आप इसमें पूरे कंप्लीट टेक्स्ट को सेलेक्ट करना चाह रहे हैं तो कंट्रोल ए दबाइए, सेलेक्ट हो जाएगा। और एक बार बाहर, अगर बाहर आके आप कंट्रोल ए दबाएंगे तो पूरे बॉक्सेस सेलेक्ट हो जाएंगे। अगर आप बॉक्स के अंदर रह के कंट्रोल ए दबाए तो सिर्फ वही कंटेंट सेलेक्ट हो जाएगा, लेकिन अगर बॉक्स के बाहर रख के आप कंट्रोल ए दबाएंगे तो पूरे बॉक्सेस सेलेक्ट हो जाएंगे। आप अगर आप इस, अगर इसके अंदर कुछ मीडिया है, अगर आप उसको प्ले और पॉज करना चाह रहे हैं तो कंट्रोल प्लस स्पेस है। अगर आप बाहर यहाँ पे क्लिक करके कंट्रोल ए दबाएंगे तो ये पूरे बॉक्सेस सेलेक्ट होंगे। अगर यहाँ पर लेफ़्ट साइड में रह के कंट्रोल ए दबाएंगे तो ये पूरे स्लाइड सेलेक्ट हो जाएंगे। समझ में आ गया आपको? यहाँ नहीं करे सा आउटलाइन व्यू में जाएंगे आप, यहाँ पर जाके आप कंट्रोल ए दबाएंगे तो पूरों के कंटेंट सेलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आउटलाइन व्यू पे जाकर यहाँ पर क्लिक करके अगर आप कंट्रोल ए दबाएंगे तो पूरों के सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर यहाँ से रह के आप चेंज कर सकते हैं फॉन्ट साइज़ क्या होना चाहिए, तो पूरे बॉक्सेस के चेंज हो जाते हैं। ठीक है, अब दूसरे ऑप्शन है यहाँ पर। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे सिर्फ एक एक कैरेक्टर हटाना चाह रहा हूँ लेफ़्ट की तरफ तो एरो दबाइए। एक एक कैरेक्टर अगर राइट की तरफ, लेफ़्ट की तरफ मूव करना चाह रहा हूँ तो लेफ़्ट एरो दबाइए, राइट की तरफ करना चाह रहा हूँ तो राइट एरो दबाइए, ऊपर करना चाह रहा हूँ तो ऊपर का एरो दबाइए। एक एक लाइन ऊपर हो जाती है, एक एक लाइन नीचे होना है तो डाउन एरो दबाइए। या पूरा एक WORD हटना चाह रहे हैं आप, पूरा अगर WORD विदाउट, ठीक है, तो कंट्रोल और लेफ़्ट दबाइए तो बिना सेलेक्ट करें कर्सर आपका मूव होता है। शिफ्ट दबा दिए तो WORD सेलेक्ट होता है, अगर शिफ्ट मैंने दबाया तो सिर्फ खाली कर्सर मूव होता है। कंट्रोल और लेफ़्ट एरो दबाया तो एक एक WORD लेफ़्ट की तरफ जाता है, कंट्रोल और राइट एरो दबाया तो राइट की तरफ जाता है। एंड ऑफ द लाइन दबाना है आपको तो बस खाली उस पर एंड कीबोर्ड पर एंड सेलेक्ट कर लिए वो एंड की तरफ चलेगा। होम पे जाना है तो लाइन के होम पे, तो सिर्फ होम दबाइए, वो लाइन के होम के पास चलेगा स्टार्टिंग लाइन की तरफ। अगर आप पूरा एक पैराग्राफ ऊपर जाना है तो control plus up up arrow दबाइए तो एकदम पैराग्राफ के स्टार्टिंग में चलेगा। नहीं आप चाह रहे कि पैराग्राफ के एंड में जाना है तो कंट्रोल और डैन डाउन एरो दबाइए, वो पैराग्राफ के एंड में चलेगा। ओके, अगर आप टेक्स्ट बॉक्स के स्टार्टिंग में जाना है तो कंट्रोल और होम दबाइए तो वो स्टार्टिंग पे चले जाएगा।
कंट्रोल और एंटर दबाने से नया स्लाइड ओपन होता है यहाँ पर। ओके, अगर मैं यहाँ रख के कंट्रोल और एंटर दबाया तो नहीं होता, यहाँ पर रख के कंट्रोल और एंटर दबाया तो नया स्लाइड ओपन होता है यहाँ पर। तो इसी तरह से आप नए स्लाइड्स ओपन कर सकते हैं, शॉर्टकट की है इसका। अब हम देखेंगे WINDOWS के कुछ शॉर्टकट कीज़, ठीक है, जो आप यूज़ कर सकते हैं WINDOWS के लिए। अगर आपको स्टार्ट स्क्रीन दबाना है तो आपको WINDOWS जैसा ये आइकॉन है कीबोर्ड पे रहता है तो आपको इसे प्रेस करना चाहिए। इसे प्रेस करने से आपका WINDOWS का स्क्रीन स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप कुछ ढूंढना चाह रहे, ठीक है, WINDOWS के अंदर अपन कुछ ढूंढना चाह रहे हैं तो WINDOWS की दबाना है और साथ ही साथ एफ ऑप्शन, ठीक है, तो इससे क्या हो जाएगा, फाइल्स की तरफ चले जाएंगे आप, WINDOWS प्लस एफ फाइल्स की तरफ जाएंगे। अगर आप कुछ पूरे डॉक्यूमेंट्स जितने भी चीज़ें हैं उसके ऊपर ऑप्शंस उसे पूरे सेलेक्ट करना चाह रहे हैं आप, तो वो है कंट्रोल ए। कंट्रोल ए करने से जितने भी टेक्स्ट बॉक्सेस है या फाइल्स है, सेलेक्ट कंट्रोल ए से पूरे फाइल सेलेक्ट हो जाएंगे। जब आप उसको शेयर करना चाह रहे हैं तब उसका ऑप्शन है शेयर चार्म का WINDOWS ऑप्शन प्लस एच। इससे क्या हो जाएगा, क्विक की है ये जल्दी शेयर हो जाएंगे। अगर आप ओपन चार्म्स करना चाह रहे हैं तो उसके लिए है WINDOWS की प्लस सी। WINDOWS की प्लस सी दबाने से ओपन चार्म्स हो जाएगा। सेटिंग्स में जाना है आपको, सेटिंग चार्म में, तो WINDOWS की प्लस आई तो सेटिंग्स में ओपन हो जाता है। डायरेक्ट डेस्कटॉप जाना है आपको तो आपको WINDOWS की प्लस डी दबा दीजिए। शॉर्टकट की है या डेस्कटॉप सीधा डायरेक्ट कहूँ से भी कितने भी WINDOWS ओपन रहने दो डेस्कटॉप आ जाएगा। अगर आप focus between snapped and large apps करना चाह रहे तो वो है WINDOWS की प्लस जे, जिसकी वजह से आप फोकस चेंज कर सकते हैं। WINDOWS एक्सप्लोरर खोलना चाह रहे हैं आप तो उसका ऑप्शन है WINDOWS की प्लस ई, जिससे आपका ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा। डिवाइसेस के बारे में खोलना चाह रहे हैं आप विंडो तो वह WINDOWS की प्लस के, जिससे डिवाइसेस का ओपन हो जाएगा। सर्च बॉक्स ओपन करना चाह रहे तो वो है कंट्रोल की प्लस ई, जिससे आप सर्च बॉक्स ओपन कर सकते हैं और फाइल वहाँ पर ढूंढ सकते हैं। अगर यूज़र स्विच करना चाह रहे या तो फिर स्क्रीन लॉक चेंज करना चाह रहे तो है WINDOWS की प्लस एल, जिससे आप यूज़र और लॉक चेंज कर सकते हैं। पूरे WINDOWS को मिनिमाइज़ करना है तो WINDOWS की प्लस एम दबाइए, मिनिमाइज़ हो जाएगा। अगर आप कुछ कमांड रन करना चाह रहे हैं तो है WINDOWS की प्लस are, तो वो रन हो जाएगा। न्यू विंडो ओपन करना चाह रहे हैं आप तो कंट्रोल प्लस एन दबाइए तो नया विंडो ओपन हो जाएगा।
ठीक है। Set focus on task bar and cycle apps करना चाह रहे हैं आप तो उसके लिए WINDOWS की प्लस टी दबाइए तो आपको टास्क बार और साइकिल ऐप्स ओपन हो जाएंगे। न्यू फोल्डर ओपन करना है तो control plus shift plus N, जिसके वजह से आप नया फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। ईज़ ऑफ एक्सेस सेंटर, जहाँ पे एक्सेसिबिलिटी रहती वो ओपन करना चाह रहे तो WINDOWS की plus U. Orientation lock set करना है आपको तो WINDOWS की प्लस ओ, जिससे आप लॉक स्क्रीन ओरिएंटेशन कर सकते हैं। WINDOWS की प्लस we दबाने से क्या आता है, साइकिल थ्रू नोटिफिकेशन आता है, ये चेक करिए आप। हाँ, अगर आप एक्स्ट्रा मॉनिटर लगाएं, ठीक है, या एक्स्ट्रा प्रोजेक्टर स्क्रीन लगाए, प्रोजेक्टर लगाए, तो उसके लिए WINDOWS की प्लस पी, जिससे आपको क्या है प्रोजेक्शन ऑप्शन आ जाएंगे। साइकिल थ्रू नोटिफिकेशन बैकवर्ड्स करना है तो WINDOWS की प्लस शिफ्ट प्लस we दबाइए तो वो ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपको सर्च जाम करना है तो WINDOWS की प्लस क्यू करिए तो आपको सर्च ऑप्शन भी आ जाएगा। यहाँ पर सेटिंग्स में जाना है सर्च ऑप्शन में तो WINDOWS की प्लस डब्ल्यू दबाइए तो आप देख सकते हैं कि सेटिंग इन सर्च जाम में चले आता है। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे गूगल क्रोम शॉर्टकट कीज़। अगर आप चाह रहे कि इनकॉग्निटो मोड खोलना है, ठीक है, तो आप दबाइए control plus shift plus N. इससे क्या हो जाएगा, आपका गूगल क्रोम का जो है इनकॉग्निटो मोड ओपन हो जाता है। अगर आप चाह रहे कि जो लास्ट टैब जो ऑलरेडी ओपन था आप क्लोज़ कर दिए, अगर उसे फिर वापस खोलना है तब आपका ऑप्शन हो जाएगा control plus shift plus T. इसके वजह से जो आपका लास्ट टैब जो क्लोज़ कर दिए थे वो ओपन हो जाएगा। प्रेजेंट जो एक्टिविटी टैब है अगर आप उसको क्लोज़ करना चाह रहे तो वो हो जाएगा कंट्रोल प्लस डब्ल्यू। जो प्रेजेंट ऐप गूगल क्रोम के ऐप में काम कर रहे हैं और आप बंद करना चाह रहे तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू है। नेक्स्ट ओपन टैब में आप जंप करना चाह रहे, ठीक है, एकदम चेंज करना चाह रहे तो control plus page down. Keyboard पे देखिए आप पी जी डी एन बल्कि लिखा हुआ रहेगा, ये की पे प्रेस करिए आप कंट्रोल के साथ तो आप नेक्स्ट ओपन टैब में जंप हो जाएंगे। नहीं आप प्रीवियस टैब में जाना चाह रहे तब आपका ऑप्शन हो जाएगा कंट्रोल प्लस पेज अप। ये दबाने से आप वापस पुराने टैब में चले आएंगे। Control plus one through control through eight, ये जितने भी है ना, अगर समझिए आप काफ़ी सारे टैब्स खोले हुए हैं तो कंट्रोल दबा के आप वो न्यूमेरिक नंबर दबाइए, वो टैब खुल जाएगा, मतलब कंटिन्यूस नहीं गए जैसा एग्जैक्टली उस पर चल जाएगा। नहीं आप एकदम आपको राइट मोस्ट टैब में जाना है लास्ट टैब में, तो कंट्रोल प्लस नाइन दबाते ही एकदम राइट मोस्ट टैब में चले जाएगा। कंट्रोल प्लस वन दबाने से एकदम लेफ्ट मोस्ट टैब में ओपन हो जाएगा। हाँ, अगर सिर्फ आप होम पेज खोलना चाह रहे तो आल्ट प्लस होम दबाइए क्रोम ऐप में तो वो ओपन हो जाएगा।
आल्ट प्लस स्पेस ये दबाने से, फिर उसके बाद एन दबाने से क्या हो जाएगा, जो करंट विंडो खोले के है आप क्रोम का, वो मिनिमाइज़ हो जाएगा। अगर आप गूगल क्रोम खोले हुए और आप उसको मिनिमाइज़ करना चाह रहे तो आल्ट स्पेस दबाइए, आल्ट ऑप्शन, आल्ट की प्लस स्पेस की, फिर एन दबाइए तो गूगल क्रोम का जो विंडो है वो मिनिमाइज़ हो जाएगा। अगर आप बंदी करना चाह रहे हैं तो आल्ट प्लस एफ दबा के फिर एक्स की दबाइए तो गूगल क्रोम ऐप ही क्लोज़ हो जाएगा। ठीक है, आल्ट प्लस एफ या फिर आल्ट प्लस ई दबाने से क्रोम मेन्यू ओपन होता है। ठीक है, आल्ट प्लस एफ या फिर आल्ट प्लस ई ये दबाने से क्या हो जाएगा, आपका गूगल क्रोम का मेन्यू ओपन होता है। कंट्रोल शिफ्ट और बी दबाए तो क्या हो जाएगा, डिस्प्ले और हाइड the bookmark menu. जो बुकमार्क मेन्यू है ना, अगर आप उसको देखना चाह रहे तो कंट्रोल शिफ्ट और बी दबाइए तो डिस्प्ले होता, नहीं आप उसको छुपा देना चाह रहे तो फिर से दबाइए कंट्रोल शिफ्ट बी तो वो फिर हाइड हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट ओ दबाने से क्या होगा, जो बुकमार्क मैनेजर है जहाँ पे आप पूरे बुकमार्क सेव करके रखते हैं वो मैनेजर ओपन होता है। अब अगर आप कुछ भी फाइल्स डाउनलोड करें, ठीक है, और उस फाइल्स को क्या है आप देखना चाह रहे तो कंट्रोल प्लस जे दबाने से आपको डाउनलोड पेज ओपन होता है क्रोम ऐप में और वो आप देख सकते हैं कि क्या-क्या डाउनलोड करें। Shift plus escape, shift plus escape से क्या होता है, क्रोम का टैक्स मैनेजर ओपन होता है, टास्क मैनेजर क्रोम का, जिससे आप चेक कर सकते हैं कि कौन से कितना टास्क जो भी टैब है आपका कितनी मेमोरी ले रहा है, कितना यूसेज है। Shift plus escape app open होते हुए दबाना है आपको ये। कंट्रोल शिफ्ट डिलीट दबाने से क्या होता है, open the clear browsing data option. अगर आपको ब्राउजिंग डेटा है, अगर आप उसको क्लियर करना चाह रहे हैं जो आप मेमोरी ले ले रही है, तो आप उसको कंट्रोल शिफ्ट प्लस डिलीट दबाना है तो ये ऑप्शन ओपन होता है। F5 दबाने से पेज रिफ़्रेश होता है, या तो अगर आप कंट्रोल प्लस are दबाए तो भी आपका पेज रिफ़्रेश होता है। अगर आप किसी पेज को बुकमार्क करना चाह रहे हैं तो वो है control plus D. Control P D अगर आपको वेब पेज पसंद आई, ठीक है, अब जैसा ये वीडियो अगर आपको ये पसंद आया तो कंट्रोल प्लस डी दबाने से ये पेज बुकमार्क हो जाता है। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए और शेयर करिए। इसमें काफ़ी सारे शॉर्टकट कीज़ है, WORD के शॉर्टकट कीज़ है, EXCEL के शॉर्टकट कीज़ है, पावर पॉइंट के शॉर्टकट कीज़ है, गूगल क्रोम के भी शॉर्टकट कीज़ है, WINDOWS के भी शॉर्टकट कीज़ है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।